Hello students of ninth standard, Hindi का लेसन फाइव पाठ पाँच जूलिया अब हम देख रहे हैं। इसके लेखक हैं अंतोन चेखव। यह एक रूसी कहानी पर आधारित है। एक तरह की एकांकी जिसे हम नाटक कहते हैं, वह यहाँ पर हमें दिया गया है। तो इसके जो लेखक हैं अंतोन चेखव, जो एक रूसी लेखक हैं, उनके बारे में परिचय दिया है कि इनका जन्म 29 जनवरी 1860 तगानरोग रूस में हुआ। मृत्यु 15 जुलाई 1904। परिचय है कि महान रूसी साहित्यकार अंतोन चेखव प्रसिद्ध कथाकार और नाटककार थे। उनकी कहानियों में सामाजिक कुरीतियों का व्यंग्यात्मक चित्रण किया गया है। मतलब ये महान साहित्यकार माने जाते हैं ये लेखक। ये रूसी लेखक हैं और इन्होंने जो समाज में फैली हुई खराब, जिसे हम कहते हैं खराब परंपराएं हैं, उनके बारे में इन्होंने बहुत स्पष्ट रूप में बताया है। इनकी प्रमुख कृतियां हैं a dreary story, the wife, Anna Onegin, a bad a bad business, the bird market, old age, Grisha, यह इनकी कहानियाँ हैं। इस गद्य संबंधी मतलब इस पाठ में उन्होंने हमें क्या बताया है। एकांकी, यह एक मैंने पहले आपको बताया एक नाटक नाटक या एकांकी है। इसका आकार छोटा होने के कारण इसमें एक ही कथा होती है। एकांकी मतलब मतलब एक छोटी सी कथा। इसकी कथा व संवाद आदि से अंत तक रोचक और आकर्षक होते हैं। प्रस्तुत एकांकी में रचनाकार ने दब्बूपन को त्याग कर अपने अधिकार न्याय के लिए सजग रहने हेतु प्रेरित किया है। जैसे कि हमने पढ़ा कि लेखक ने सामाजिक कुरीतियों के बारे में बताया है, तो इस एकांकी में भी उन्होंने बताया कि हमें दबना नहीं चाहिए किसी भी बात के लिए। ज़बरदस्ती कोई हमें दबाना चाहे तो हमें उसको त्यागना चाहिए, मतलब त्याग करना चाहिए, मतलब हमें उसका विरोध करना चाहिए अपने अधिकार के लिए और न्याय के लिए हमेशा सजग रहना चाहिए, मतलब हमेशा अपने न्याय के लिए लड़ना चाहिए। चलिए अब हम लेसन देखते हैं। इसे स्टार्ट करने के पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे बहुत सारे बच्चों का फ़ायदा हो सके। SHIVANUJA नाम से यह चैनल है। इस पे मैंने सिक्स्थ से लेकर टेंथ तक के बहुत सारे लेसन्स जो हैं एक्सप्लेन किए हैं, जिनमें अदर सब्जेक्ट्स भी हैं, मराठी हिंदी के अलावा अदर सब्जेक्ट्स भी हैं, तो आप इन्हें फॉलो कर सकते हैं और अपने भाई बहन और फ्रेंड्स को शेयर कर सकते हैं। प्लीज़ सब्सक्राइब करें। चलिए अब हम लेसन देखते हैं।
इस एकांकी में क्या है? गवर्नेस, एक सेविका, गवर्नेस मतलब सेविका, इसकी मार्मिक पीड़ा के बारे में बताया है, उसकी विवशता का यहाँ पर चित्रण किया गया है और शोषण से मुक्ति पाने का प्रभावी संदेश भी दिया है। मतलब देखिए, सेविका के रूप में अगर हम कहीं काम कर रहे हैं या कोई भी व्यक्ति काम कर रहा है, तो लेखक ने कहा है कि अगर वहाँ आपका शोषण होता है फाइनेंशियली, मतलब पैसों के बारे में, आपको सैलरी देने के बारे में, काम के बारे में, तो आप उसके लिए विरोध ज़रूर करें क्योंकि आप वहाँ काम करते हैं। तो ऐसी ही एक एकांकी है। बच्चों की गवर्नेस जूलिया वासिलदेवना आती है। देखिए, ये एक भी रूसी नाम है, जूलिया वासिलदेवना, वो बच्चों की गवर्नेस है। यहाँ पर हमें बताया गया है गवर्नेस मतलब सेविका, बच्चों को संभालने वाली, उनको पढ़ाने वाली। जूलिया दबे स्वर में, मतलब जूलिया आती है और एकदम धीरे आवाज़ में बोलती है, आपने मुझे बुलाया था मालिक? अपने ओनर के सामने, मालिक के सामने खड़े होकर कहती है कि आपने मुझे बुलाया। गृह स्वामी मतलब जो ओनर है वो बोलते हैं, हाँ हाँ बैठ जाओ जूलिया, खड़ी मत रहो। क्या बोलते हैं? जूलिया बैठो, खड़ी मत रहो। जूलिया बैठती है और शुक्रिया बोलती है। गृह स्वामी मतलब ओनर क्या कहते हैं, जूलिया मैं तुम्हारी तनख्वाह का हिसाब करना चाहता हूँ। मेरे ख्याल से तुम्हें पैसों की ज़रूरत होगी और जितना मैं तुम्हें जान सकता हूँ सका हूँ, मुझे लगता है कि तुम अपने आप पैसे भी नहीं मांगोगी, इसलिए मैं खुद ही तुम्हें पैसे देना चाहता हूँ। हाँ, तो तुम्हारी तनख्वाह तीस रूबल महीना तय हुई थी ना? अब ये ओनर जो है जूलिया को बिठाकर बोलते हैं कि तुम्हारे तनख्वाह का मतलब तुम्हारी सैलरी का टाइम आया है, उसका हिसाब मैं करना चाहता हूँ और जब तक अभी जब से तुम काम कर रही हो मुझे तुम्हें देखकर ऐसा लगता है कि तुम अपनी सैलरी भी मुंह से नहीं मांगोगी, इसलिए मुझे लगा कि मैं हिसाब कर दूँ। तो ओनर कहते हैं कि तुम्हारी तनख्वाह तीस रूबल महीना ऐसे तय हुई थी। अब ये रूबल जो है वहाँ की करेंसी है, रूस की करेंसी, इसलिए यहाँ पर हमें बताया। तो रूस की करेंसी के हिसाब से तीस रूबल जो है जूलिया की सैलरी इस ओनर ने तय की थी। जूलिया विनीत स्वर में बोलती, जी नहीं मालिक, चालीस रूबल। देखिए यहाँ पर हमें क्या समझ में आता है कि ओनर उसे झूठ बोल रहा है कि मैंने तीस रूबल तय की थी, जबकि जूलिया कहती है चालीस रुपये रूबल तय हुई थी। विनीत स्वर में मतलब धीरे स्वर में, क्योंकि वह डर रही है। गृह स्वामी, नहीं भाई तीस, ये देखो डायरी, पन्ने पलटते हुए मैंने इसमें नोट कर रखा है, मैं बच्चों की देखभाल और उन्हें पढ़ाने वाली हर गवर्नेस को तीस रूबल महीना ही देता हूँ। तुमसे पहले जो गवर्नेस थी उसे भी मैं तीस रूबल ही देता था।
अच्छा तो तुम्हें हमारे यहाँ काम करते हुए दो महीने हुए हैं। अब देखिए ओनर कैसे बोल रहा है कि तुमसे पहले जो भी गवर्नेस थी उसको भी मैं तीस रूबल दिया करता था, तुम बच्चों की देखभाल भी करते हो और पढ़ाती भी हो, इसलिए मैं इतना तुम्हें पैसा देता हूँ। तो अभी तुम्हें काम करते हुए दो महीने हो गए हैं। जूलिया दबे स्वर में बोलती, जी नहीं, दो महीने पाँच दिन। यहाँ भी गृह स्वामी क्या कर रहा है कि उसके ऊपर के डेज भी कट कर रहा है। क्या बोल रहा है कि सिर्फ दो महीने हुए, जबकि जूलिया जानती है कि दो महीने और पाँच दिन हुए हैं। गृह स्वामी, क्या कह रही हो जूलिया, ठीक दो महीने हुए हैं। यहाँ उसे दबाने के प्रयत्न कर रहा है और बोल रहा है सिर्फ दो महीने हुए हैं। भाई मैंने डायरी में सब नोट कर रखा है। देखिए वो डायरी लेकर बैठा है, उसे पलटते जा रहा है और उसे बता रहा है कि तीस रूबल यह तुम्हारी सैलरी मैंने तय की थी और यह भी तय किया, देखा मैंने कि दो महीने ही तुम्हें काम करते हुए हैं हुए हैं। हाँ तो दो महीने के बनते हैं साठ रूबल, लेकिन साठ रूबल तभी बनते हैं जब महीने में तुमने एक दिन भी छुट्टी ना ली हो। देखिए यहाँ पर सिर्फ इसी गृह स्वामी की बात नहीं हो रही है, लेकिन अक्सर हम देखते हैं कि घर में बहुत जो बड़े लोग हों या फिर जो लोग भी घर में नौकर रखते हैं या कुछ काम बच्चों को संभालने के लिए किसी गवर्नेस को रखते हैं, तो उसके साथ अच्छे लोग तो अच्छा ही करते हैं, लेकिन कई लोग ऐसे होते हैं कि उन्हें दबाने का प्रयत्न करते हैं, उनका पैसा भी आ, मतलब ठीक से नहीं देने का की कोशिश करते हैं, बल्कि उन्हें सुनाते ही जाते हैं। जिस तरह से यह ओनर सुना रहा है कि साठ रूबल तो तुम्हें तभी मिलेंगे ना जब तुम पूरी दोनों महीने ठीक से आई हो, हर दिन आई हो, तुमने एक भी दिन छुट्टी ना ली हो, तभी तुम्हारे साठ रूबल बनेंगे। तुमने इतवार को छुट्टी मनाई है। देखिए अब छुट्टी के दिन भी गिना रहा है कि तुमने इतवार को मतलब संडे को छुट्टी मनाई है, उस दिन तुमने कोई काम नहीं किया, सिर्फ कोलिया को घुमाने के लिए ले गई हो। और ये तो तुम भी मानोगी कि बच्चों को घुमाने के लिए ले जाना कोई काम नहीं होता। इसके अलावा तुमने तीन छुट्टियां और ली हैं, ठीक है ना। देखिए एक तो उस सेविका बेचारी बच्चों को घुमाने को लेकर गई है, तो वो बोलते हैं, ओनर कह रहा है कि उसे काउंट नहीं किया जाएगा तुम्हारी सैलरी में, उस दिन की भी तुम्हारी छुट्टी मानी जाएगी क्योंकि तुम घुमाने ले गई थी। उसके अलावा तुमने तीन छुट्टियां और ली है, ठीक है ना। जूलिया दबे स्वर में, जी आप कह रहे हैं तो ठीक है, रुक जाती है। देखिए यहाँ पर जो जूलिया दबे स्वर में बात कर रही है, इससे हमें जूलिया का स्वभाव पता पड़ रहा है कि वह कितने आ, मतलब आ, दबी हुई, डरी हुई रहती है। मतलब उसके अंदर एक डर है, एक आ, मतलब हिचक है कि जिसकी वजह से वह अपनी बातें नहीं रख पा रही है। गृह स्वामी, अरे भाई मैं क्या गलत कह रहा हूँ? हाँ तो नौ इतवार और तीन छुट्टियाँ, यानी बारह दिन तुमने काम नहीं किया। देखिए, हमें समझ में आता है कि एक दिन उनकी छुट्टी होती है, उसको भी उसने उस सैलरी को काट करने के लिए यूज़ किया है। तो क्या कह रहा है वो गृहस्वामी की नौ इतवार और तीन दिन की अलग छुट्टियाँ तुम्हारी हुई, यानी कि बारह रूबल कट गए। उधर कोलिया चार दिन बीमार रहा और तुमने सिर्फ वान्या को ही पढ़ाया, उसके दो बच्चे होंगे कोलिया और वान्या नाम के। तो वो क्या बोल रहे हैं कि कोलिया चार दिन बीमार रहा तो उसको तुमने कुछ भी नहीं पढ़ाया है, सिर्फ वान्या को ही पढ़ाया, मतलब दूसरे बच्चे को ही पढ़ाया है। पिछले हफ्ते शायद तीन दिन दांतों में दर्द रहा था और मेरी पत्नी ने तुम्हें दोपहर बाद छुट्टी दे दी थी, तो बारह और सात उन्नीस। देखिए कैसे वो कट करते जा रहा है उसके दिन कि चार दिन जो कोलिया बीमार पड़ा था उसके पैसे कट, वान्या को ही सिर्फ पढ़ाया है इसलिए उतना ही ऐड करेगा। फिर तीन दिन दांत में दर्द रहा था किसके, वान्या के, या मतलब जिस सिर्फ वान्या को ही पढ़ाया, पिछले हफ्ते शायद तीन दिन दांतों में दर्द रहा था और मेरी पत्नी ने तुम्हें दोपहर बाद छुट्टी दे दी थी, तो दांतों में दर्द की वजह से उसे तीन दिन की दोपहर की छुट्टी भी दे दी गई थी। तो बारह और सात उन्नीस, उन्नीस नागे, हाँ तो भाई घटाओ साठ में से उन्नीस। देखिए साठ रूबल में से इसने इतनी उन्नीस दिन की छुट्टियाँ उसकी कट कर डाली। कितने रह जाते हैं, इकतालीस, इकतालीस रूबल, ठीक है ना, इकतालीस मतलब फोर्टी वन रूबल। तो बोलिए ठीक है ना। देखिए वह उसकी छुट्टियाँ काटते ही जा रहा है, हर एक चीज़ को वह काउंट कर रहा है। जूलिया रुआसी हो जाती है रोते स्वर में, जी हाँ, और वह बेचारी डर की डर की वजह से ही जी हाँ मतलब उसकी हाँ में हाँ मिलाती है। इस तरह का दब्बूपन लेखक ने जूलिया का यहाँ हमें बताया है। गृहस्वामी मतलब ओनर क्या करता है, डायरी के पन्ने उलटते हुए, हाँ याद आया, पहली जनवरी को तुमने चाय की प्लेट और प्याली तोड़ी थी। देखिए कहीं कई घरों में तो इन चीज़ों का भी बहुत हिसाब होता है नौकर के लेकर कि अगर नौकर के हाथ से गलती से कोई कांच का बर्तन टूट जाए तो उसकी भी कीमत उससे वसूल की जाती है। ठीक वैसी परिस्थिति यहाँ जूलिया की बताई गई है कि उसके साथ उसका ओनर किस तरह से बर्ताव कर रहा है कि उसके हाथ से चाय की प्लेट और प्याली टूटी, उसके भी पैसे वो कट कर रहा है। मगर मेरे भाग्य में तो हमेशा नुकसान उठाना ही बदा है। ऊपर से ऐसे भी बोल रहा है कि मुझे ही नुकसान हुआ है, मैंने जिसका भला करना चाहा उससे उसने मुझे नुकसान पहुंचाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। खैर मेरा भाग्य, हाँ तो मैं प्याली के दो रूबल ही काटूंगा। देखिए कितना यहाँ बताया है ओनर के बारे में कि वह जूलिया के हाथ से कांच के बर्तन टूट जाने के पैसे भी वो काट रहा है और ऊपर से उसे सुना भी रहा है कि भाई मेरा ही नुकसान हुआ है, फिर भी मैं दो रूबल ही काट रहा हूँ।
अब देखो, उस दिन तुमने ध्यान नहीं दिया और वहाँ किसी टहनी की खरोंच लगने से बच्चे की जैकेट फट गई, दस रूबल उसके हो गए। यहाँ पर एक दिन अगर जूलिया की वजह से वह जो जैकेट फटी है उसके लिए भी वो जूलिया को ही क्या ठहरा रहा है, दोषी ठहरा रहा है कि तुम्हारी वजह से तुमने ध्यान नहीं दिया, इसलिए बच्चे की जैकेट टहनी की में अटक गई और खरोंच की वजह से फट गई, तो उसके भी दस रूबल उसने काट लिए। इसी तरह तुम्हारी लापरवाही की वजह से घर की सफाई करने वाली नौकरानी मारिया ने वान्या के नए जूते चुरा लिए। रुक कर, तुम मेरी बात सुन भी रही हो या नहीं? और देखिए, और बहाना और कट करने के बहाने बता रहा है कि इसी तरह दस रूबल तो उसने जैकेट फटने के काट लिए, उसके बाद घर की सफाई वाली ने बच्चे की जूते चुरा लिए, उसके लिए भी वह जूलिया को ही क्या ठहरा रहा है, दोषी ठहरा रहा है कि तुमने ध्यान नहीं दिया, उसकी वजह से जूते उसने चुरा लिए हैं। जूलिया मुश्किल से अपनी रुलाई रोकते हुए, जी सुन रही हूँ। और वह बोलते भी जा रहा है कि तुम मेरी बात सुन रही हो ना, तो जूलिया उसको रोना आ रहा है। क्यों रोना आ रहा है कि एक तो उसने ईमानदारी से काम किया और यह ओनर जो है, यह मालिक जो है, उसकी गलतियाँ निकाल रहा है, तो वह रुआसी हो जाती है, रोने लगती है और अपना रोना रोकते हुए बोलती है कि ठीक है, मैं सुन रही हूँ। गृहस्वामी, हाँ ठीक है, अब देखो भाई, तुम्हारा काम बच्चों को पढ़ाना और उनकी देखभाल करना है, तुम्हें इसी के तो पैसे मिलते हैं, तुम अपनी काम में ढील दोगी तो पैसे कटेंगे या नहीं? मैं ठीक कह रहा हूँ ना? तो जूतों के पाँच रूबल और कट गए, और हाँ दस जनवरी को मैंने तुम्हें दस रूबल दिए थे। देखिए <coughs> सॉरी, पूरा हिसाब वह कर रहा है कि तुम्हें रखा है कि बच्चों की देखभाल भी करना है, उन्हें पढ़ाना भी है, और उसमें भी अगर तुम ढील दोगे तो पैसे तो कटेंगे तुम्हारे। और जूतों के लिए पाँच रूबल काटे और दस जनवरी को इस ओनर ने जूलिया को कुछ दस रूबल दिए थे, वह भी काट लिए। तो यहाँ पर लगभग जूलिया की हालत रोने की ही बन रही है, क्योंकि यह जो मालिक है उसकी हर एक चीज़ का हिसाब बता रहा है। जूलिया लगभग रोते हुए, जी नहीं, आपने कुछ नहीं, आगे नहीं कह पाती, मतलब आगे वो कुछ भी नहीं कह पाती, इतना सब सुनने के बाद उसे सिर्फ रोना आता है। और वो ऊपर से बोल रहा भी है कि मैं कुछ गलत कह रहा हूँ क्या, तो वो अटकते हुए रोते हुए बोलती है कि नहीं आपने कुछ नहीं, और उसके शब्द अधूरे रह पा जाते हैं क्योंकि वह रो रही है। गृहस्वामी, अरे मैं क्या झूठ बोल रहा हूँ, मैं डायरी में हर चीज़ नोट कर लेता हूँ। अब उसने दस रूबल दिए भी होंगे या नहीं, यहाँ कोई प्रमाण नहीं है, लेकिन वह जूलिया पर यह लाद रहा है कि मैंने दस रूबल तुम्हें दिए थे और शायद उसने नहीं दिए थे।
तुम्हें यकीन ना हो तो दिखाऊं डायरी। और वो क्या बोलता है कि तुम, मैंने तुमको पैसे दिए थे, अगर तुमको यकीन नहीं हो तो मैंने डायरी दिखाता हूँ। डायरी के पन्ने यूं ही उलटने लगता है। जूलिया आंसू पोंछते हुए, आप कह रहे हैं तो आपने दिए होंगे। मतलब यहाँ जूलिया के दब्बूपन की हद बताई गई है कि वो कितनी डर रही है कि अगर उसने ना, ना भी दिए हों दस रूबल तो भी उसकी हाँ में हाँ मिला रही है। गृह स्वामी, और वह आंसू पोंछ रही है और रोती जा रही है। अब गृह स्वामी कड़े स्वर, दिए होंगे, नहीं दिए हैं, ठीक है, घटाओ सत्ताईस इकतालीस में से हम्म, बच्चे चौदह, क्यों हिसाब ठीक है ना। अब वो गुस्से में ओनर क्या बोलता है, दिए होंगे नहीं दिए होंगे, ठीक है, लेकिन मैं अब उतने घटाऊंगा और तुम्हारे सिर्फ कितने बचे अभी चौदह रूबल। जूलिया आंसू पीती हुई कांपती आवाज़ में, मुझे अभी तक एक ही बार कुछ पैसे मिले थे और वो मुझे मालकिन ने दिए थे, सिर्फ तीन रूबल, ज़्यादा नहीं। अब जूलिया को पता है कि दस रूबल तो इस ओनर ने मुझे दिए भी नहीं, मालिक ने दिए भी नहीं, लेकिन वो अब सच बोलते हुए रोते हुए कहती कि मुझे अब तक सिर्फ मालकिन ने तीन रूबल दिए थे, वो मुझे एक दिन ज़रूरत थी इसलिए, उसके अलावा मुझे यहाँ से कोई रुपया नहीं मिले, रूबल नहीं मिले हैं। लेकिन वह गृहस्वामी मानता नहीं है। गृहस्वामी जैसे आसमान से गिरा हो, अच्छा और इतनी बड़ी बात तुम्हारी मालकिन ने मुझे बताई तक नहीं। देखो तुम ना बताती तो हो जाता ना अनर्थ। खैर देर से ही सही, मैं इसे भी डायरी में नोट कर लेता हूँ। डायरी खोलकर उसमें यूं ही कुछ लिखता है। हाँ तो चौदह में से तीन और घटा दो, बचते हैं ग्यारह रूबल। देते हुए संभाल लो, गिन लो, ठीक है ना। देखो वो तीन रूबल जो वो बताती कि मालकिन ने दिए थे, वह तीन रूबल भी यह काट लेता, यह कहकर कि यह बात तो मुझे मालकिन ने बताई ही नहीं और अब तुम बता रही हो तो वो भी इतनी देर से, तो ठीक है इसे भी मैं नोट कर लेता हूँ और इसे भी इस सैलरी में से कट कर लेता हूँ। इस तरह वह चौदह रूबल में से तीन रूबल और कट करके सिर्फ ग्यारह रूबल ही उसको देते हुए कहता है कि संभाल लो और इसे गिन लो। यहाँ हम देखते हैं कि उस गृहस्वामी की हद पार है कि वह उस पर दोष पे दोष लगाए जा रहा है और उस सेविका की भी, जूलिया की भी, कि जो उसके कहने में आकर रोए जा रही है लेकिन अपने न्याय के लिए कुछ भी नहीं कह रही है। जूलिया कांपते हाथों से रूबल लेती है, कांपते ही स्वर में जी धन्यवाद, ऊपर से धन्यवाद भी देती है और ले लेती है, उसके हाथ कांप रहे हैं। गृहस्वामी अपना गुस्सा नहीं संभाल पाता, ऊंचे स्वर में लगभग चिल्लाते हुए। अब गृहस्वामी को बहुत ज़ोर से गुस्सा आता है और ज़ोर से चिल्लाकर कहता है, तुम तुम मुझे धन्यवाद दे रही हो जूलिया, जबकि तुम अच्छी तरह जानती हो कि मैंने तुम्हें ठग लिया है, तुम्हें धोखा दिया है, तुम्हारे पैसे हड़प लिए हैं और तुम तुम इसके बावजूद मुझे धन्यवाद दे रही हो। गुस्से में आवाज़ कांपने लगती है। अब ये गृह स्वामी जो था वह एक्चुअली बहुत अच्छा इंसान है, जो अब तक जूलिया के दब्बूपन की वजह से उसे यह एहसास करा रहा था कि कोई मैं ही क्या, कोई भी तुम्हें आसानी से दबा सकता है। तो आखिर में वह गुस्से में चिल्ला देता है कि मैंने तुम्हें इतना सब कुछ काट कर ग्यारह रूबल दिए और तुम मुझे धन्यवाद दे रही हो, मतलब मैं तुम्हें सीधा सीधा ठग रहा हूँ, धोखा दे रहा हूँ, तुम्हारे पैसे मैंने हड़प लिए हैं, लेकिन उसके बावजूद भी तुम कुछ भी नहीं कह रही हो। तो इसलिए वह गुस्सा हो जाता है। जूलिया, जी हाँ मालिक। गृह स्वामी गुस्से से तुतलाने लगता है, जी हाँ मालिक, जी हाँ मालिक, क्यों क्यों जी हाँ मालिक? तो वो गृह स्वामी एकदम चिल्लाने लगता है कि क्या लगा रखा है जी हाँ मालिक, जी हाँ मालिक। जूलिया डर जाती है भयभीत स्वर में, क्योंकि इससे पहले मैंने जहाँ जहाँ काम किया उन लोगों ने तो मुझे एक पैसा तक नहीं दिया, आप कुछ तो दे रहे हैं। अब जूलिया बोलती है डर के और रोते हुए और भयभीत स्वर में डर के बोलती है कि मैंने इससे पहले भी जहाँ जहाँ काम किया उस काम के लोगों ने मुझे पैसे भी नहीं दिए, कम से कम आप काट पीट कर मुझे कुछ तो दे रहे हो। मतलब हद है कि जूलिया ने कितनी सहन शक्ति दिखाई है। इसे सहन शक्ति भी नहीं कह सकते, हम कह सकती हैं उसने कितना दबाव झेला है, ज़बरदस्ती अपने न्याय के लिए वह बोल सकती है, क्योंकि आखिर हम इंसान हैं और हम जो भी काम करते हैं उसका हमें मुआवजा लेने का या उसके बारे में हमें अपना श्रम लेने का पूरा हक है। लेकिन जूलिया इतनी डरती है कि उसने जहाँ जहाँ भी काम किया और लोगों ने उसे पैसे ना भी दिए तो भी उसने कुछ नहीं कहा। और यहाँ भी जब यह गृह स्वामी उसके साथ में ज़्यादा ज़्यादती कर रहे हैं तब भी वह कुछ नहीं कह रही है। इसलिए ये तो गृह स्वामी बहुत अच्छे हैं जिन्होंने पहले यह सब दिखाया उसे कि देखिए कौन तुमको किस तरह से ठग सकता है, और आखिर में उसको हकीकत बताई। गृहस्वामी क्रोध के कारण कांपते उत्तेजित स्वर में, उन लोगों ने तुम्हें एक पैसा तक नहीं दी जूलिया, मुझे ये बात जानकर जरा भी आश्चर्य नहीं हो रहा है। स्वर धीमा कर, जूलिया मुझे इस बात के लिए माफ़ कर देना कि मैंने तुम्हारे साथ एक छोटा सा क्रूर मजाक किया, पर मैं तुम्हें सबक सिखाना चाहता था। देखो जूलिया, मैं तुम्हारा एक पैसा नहीं मारूंगा, जेब से निकाल कर, ये है तुम्हारे अस्सी रूबल, मैं अभी इन्हें तुम्हें दूंगा, लेकिन इससे पहले मैं तुमसे कुछ पूछना चाहूँगा। जूलिया, क्या ये ज़रूरी है कि इंसान भला कहलाने के लिए इतना दब्बू, भीरू और बोदा बन जाए कि उसके साथ जो अन्याय हो रहा है उसका विरोध तक न करे, बस खामोश रहे और सारी जातियाँ सहता रहे?
नहीं जूलिया, नहीं, इस तरह खामोश रहने से काम नहीं चलेगा। अपने को बचाए रखने के लिए तुम्हें इस कठोर, क्रूर, निर्मम और हृदयहीन संसार से लड़ना होगा। अपने दांतों और पंजों के साथ लड़ना होगा, पूरी शक्ति के साथ। मत भूलो जूलिया, इस संसार में दब्बू और रीढ़ रहित लोगों के लिए कोई स्थान नहीं है, कोई स्थान नहीं है। तो समाज की एक बहुत भयानक परिस्थिति को यहाँ लेखक ने उजागर किया है। आज भी हमारे गाँव के परिसरों में जहाँ ज़मींदार होते हैं, वह इसी तरह लोगों को दबाते हैं, अपने यहाँ गुलामों की तरह गरीब लोगों से काम करवाते हैं और उन्हें बदले में उनका मेहनताना भी नहीं देते। और इस तरह का समाज संसार में सभी जगह है। इसलिए लेखक ने यहाँ पर एक स्टोरी के माध्यम से हमें बताया है कि जूलिया एक ऐसा कैरेक्टर है जिसे उसके गृह स्वामी बोलते हैं कि तुम्हें अपना इस चरित्र को, अपने इस आचरण को तुम्हें सुधारना होगा। तुम बहुत अच्छा लगने के लिए कि लोगों को ख़राब ना लगे, इस वजह से तुम डरते हो या फिर कोई तुम्हें कुछ ना कहे, इस डर से तुम काम करते हो, लेकिन सामने वाला तुम्हें अपना मेहनताना भी नहीं दे रहा है। तो इतने दब्बू मत बनो कि लोग तुम्हें तुम्हारा पूरी तरह से शोषण करें। अपने हक के लिए तुम्हें हर तरह से लड़ना होगा, क्योंकि इस तरह के क्रूर और निर्मम कठोर लोग इस संसार में बहुत मिलेंगे और अच्छे लोग बहुत कम मिलेंगे। इसलिए लेखक समझाते हैं कि दब्बू और रीढ़ रहित जो लोग हैं इस संसार में उनके लिए कोई जगह नहीं है। जो लोग अपने ऊपर होने वाले अन्याय को खामोशी से सहन करते हैं वह हमेशा गुलाम बनकर रह जाते हैं और कभी कोई तरक्की नहीं कर पाते। बहुत सुंदर ऐसी एकांकी है और इससे हमें बहुत सीख भी मिलती है। तो इसे आप फॉलो कीजिए। यहाँ शब्द संसार में हमें दिया है रूबल मतलब रूस की मुद्रा या करेंसी, निर्मम मतलब निर्दयी, भीरू मतलब डरपोक, बोदा यानी मूर्ख, सुस्त, गावदी, नागा मतलब वह दिन जिस दिन काम न किया हो, बोलते हैं ना काम का नागा हो गया। मुहावरे भी दिए हैं, ठग लेना मतलब धोखा देना, हड़प लेना बेईमानी से अधिकार कर लेना, दूसरे की वस्तु हजम कर जाना। बहुत सुंदर एकांकी, आप इसे फॉलो कीजिए और प्लीज़ शेयर भी कीजिए। इसके प्रश्नोत्तर मैं आपको बाद में दूंगी। Thanks for watching it.